Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज का मेरा टॉपिक है poem Amanda by Robin Klein. Friends, ये बहुत ही प्यारी सी पोएम है जिसमें Amanda नाम की एक लड़की है और उसको उसकी मदर एक अच्छी बच्ची बनने के लिए उसको इंस्पायर करती हैं और उसको बार-बार वो टोकती हैं कि छोटी-छोटी सी वो चीज़ें जो एक लड़की को नहीं करनी चाहिए, ये चीज़ें उसको उसकी मदर समझा रही हैं। तो आइए इस पोएम को शुरू करते हैं। Don't bite your nails, Amanda. Don't hunch your shoulder, shoulders, Amanda. Stop that slouching and sit up straight, Amanda. ये फर्स्ट स्टैंजा है। वो उसकी मदर उससे कहती हैं कि अपने नखूनों को अपने दांतों से मत काटो Amanda. Don't hunch your shoulders. Hunch करना मतलब आप अपने शोल्डर, शोल्डर्स को, अपने कंधों को आगे की तरफ झुका लेना, ऐसा बॉडी पोस्चर जहाँ पे कंधे आगे की तरफ झुके हैं, यानी वो झुक करके बैठी है कंधों को झुका के, तो उसकी मदर उसको मना कर रही हैं कि अपने शोल्डर्स को, अपने कंधों को झुका कर मत बैठो Amanda. Stop that slouching and sit up straight, यानी कि आगे की तरफ झुक करके लेज़ी पने से बैठना, लेजीनेस के साथ बैठना बंद करो, सीधे स्ट्रेट होकर के बैठो Amanda. Stanza 2, there is a languid emerald sea where the sole inhabitant is me, a mermaid drifting blissfully. ये स्टैंजा 2 जो है वो एक्चुअली इस फर्स्ट स्टैंजा के बाद Amanda के थॉट्स हैं। वो अप-, दिन में सपने देखती है क्योंकि वो छोटी सी बच्ची है और इसलिए जब उसकी मम्मी उसको टोक रही हैं तो उसके मन में ये ख्याल आ रहे हैं कि there is a languid emerald sea, कि बहुत, अ, दूर तक फैला हुआ, अ, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक समुद्र है। एमरल्ड मतलब ग्रीन कलर का, अ, समुद्र है, जहाँ पे एक अकेली सोल इनहेबिटेंट मतलब एक अकेली रहने वाली वो खुद है, एक मरमेड। वो अपने आप को एक मरमेड के रूप में, अ, कल्पना कर रही है। मरमेड आप जानते हैं एक ऐसा प्राणी होता है, एक सी क्रिएचर जिसकी, अ, हेड जो है वुमेन का है और बॉडी फिश की होती है, मतलब, अ, उसका हेड और, अ, बॉडी एक वुमेन की है और, अ, टेल की जगह उस, उसके, उस, उसके, अ, टेल होती है लेग्स की जगह, मतलब बाकी की बॉडी उसकी, अ, फिश की जैसी है और ऊपर से वो एक लेडी दिखती है। तो वो अपने आप को उस मरमेड के तौर पे इमेजिन कर रही है कि उस पूरे खुले समुद्र में मज़े से तैरती हुई, बगैर किसी फोर्स के, बगैर किसी रोका टोकी के, वो ब्लिसफुली यानी कि बगैर किसी परेशानी के वो तैर रही है और वो अकेली प्राणी उस समुद्र में है।
Stanza three did you finish your homework Amanda did you tidy your room Amanda I thought I told you to clean your shoes Amanda यहाँ उसकी मदर उससे कह रही हैं कि Amanda तुमने अपना होमवर्क कंप्लीट कर लिया, अपना रूम साफ़ किया तुमने Amanda I thought I told you to clean your shoes मैंने, मुझे लगता है कि मैंने तुमसे कहा था कि अपने शूज़ को साफ़ कर लो। क्या तुमने वो साफ़ कर लिए हैं Amanda Stanza four I am an orphan अब स्टेंजा थ्री के बाद फिर से Amanda कल्पना कर रही है, सोच रही है और अब उसके जो कल्पना है वो ये है कि I am an orphan roaming the street I pattern soft dust with my hushed bare feet the silence is golden the freedom is sweet अब वो ये सोच रही है कि मैं एक ऑर्फन हूँ, एक अनाथ बच्ची हूँ जो कि सड़कों पर ऐसे ही इधर से उधर घूम रही है और अपने बेयर फीट यानी कि नंगे पैरों से मैं डस्ट के ऊपर यानी मिट्टी के ऊपर अपने पैरों से, अपने सॉफ्ट से पैरों से एक अलग अलग पैटर्न्स बनाती हूँ। जैसे कि आपने देखा होगा छोटे बच्चे जो होते हैं वो जब रेत पर या मिट्टी पर चलते हैं तो अपने पैरों के निशान देख के खुश होते हैं और वो नए नए डिज़ाइन अपने पैरों से बनाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ Amanda भी यही कल्पना कर रही है कि मैं अपने नंगे पैरों से मिट्टी के ऊपर अलग अलग पैटर्न बना रही हूँ। The silence is golden the freedom is sweet और जो साइलेंस है, जो चुप्पी है, जो मुझे कोई कुछ बोल नहीं रहा है, वो मुझे बहुत अच्छी लग रही है और मेरी आज़ादी, मेरी फ्रीडम मुझे बहुत प्यारी है। यानी कि मुझे सपने में वो देख सोच रही है कि मुझसे कोई कुछ कहने वाला नहीं है, कोई रोका टोकी नहीं है, मैं, मेरी मदर की कोई बाउंडेशंस कोई स्ट्रिक्टनेस मेरे ऊपर कुछ भी नहीं है, मैं आराम से ऑर्फन हूँ और आराम से घूम रही हूँ। Stanza 5 Don't eat that chocolate, Amanda. Remember your acne, Amanda. Will you please look at me when I am speaking to you, Amanda? अब उसकी मदर उसको बोलती हैं कि ये चॉकलेट मत खाओ Amanda, अपने एक्ने को ध्यान रखो। एक्ने एक फेस पे होने वाली डिजीज़ है जो कि टीन एज में होती है, यंग एज में हो जाती है। तो उसके लिए उसकी मदर कह रही हैं कि अपने एक्ने का ध्यान करो, वो आपको एक्ने की प्रॉब्लम हो जाएगी फेस पे अगर आप चॉकलेट खाओगी तो। और क्या तुम मेरी तरफ देखोगी जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ? क्योंकि Amanda उसकी तरफ नहीं देख रही है अपनी मदर की तरफ जब उसकी मदर उसको डांट रही हैं तो, क्योंकि जैसा बच्चे अक्सर करते हैं कि जब पेरेंट्स डांट लगाते हैं या कोई बड़ा उनको डांटता है तो अपनी आंखें झुका करके इधर उधर देखना शुरू कर देते हैं। तो इस चीज़ से इरिटेट होकर के उसकी मदर उसको बोल रही हैं कि जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ तो प्लीज़ तुम मेरी तरफ देखो। स्टेंजा सिक्स अब वो फिर से कल्पना कर रही है I am Rapunzel. Rapunzel की कहानी फ्रेंड्स आपने शायद सुनी होगी। रपेंजल एक ऐसी राजकुमारी थी जिसके बालों में जादू था और उसके बाल बहुत लंबे थे और उसके बालों की वजह से एक विच उसको उठा के ले, ले जाती है और एक टावर में ले जाके रख देती है, लेकिन उस टावर से आने जाने का कोई भी रास्ता नहीं था। उसके लिए वो विच उस रपेंजल के बालों को ही नीचे लटकवा देती थी उस टावर से और उसके बालों के ज़रिए नीचे उतर जाती थी और जब नीचे आके खड़ी होती थी तो रपेंजल से कहती थी अपने बाल नीचे डालो और मैं ऊपर चढ़ के तुम्हारे बालों से चढ़ के ऊपर आ जाऊंगी। तो ये थी रपेंजल की कहानी।
तो यहाँ पे Amanda भी अपने आप को रपेंजल कहती है। वो कहती है मैं मैं रपेंजल हूँ। I have not a care, मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं है। Life in a tower is tranquil and rare, और इस ट्रैंक्विल यानी शांति से बिल्कुल काम पीसफुल लाइफ है इस टावर में, एंड रेयर, और ये ऐसी लाइफ है जो बहुत रेयर है, किसी किसी को ही नसीब होती है। I will certainly never let down my bright hair. अब वो कहती है मैं रपेंजल हूँ तो मेरे पास बाल बहुत लंबे हैं, खूबसूरत बाल हैं, लेकिन मैं अपने बालों को कभी भी नीचे नहीं डालूंगी इस टावर के, क्योंकि इस टावर की शांति मुझे बहुत अच्छी लगती है। और वो ऐसा इसलिए सोचती है कि अगर मैं अपने बाल नीचे डालूंगी तो मेरी मदर फिर से मेरे बालों के सहारे चढ़ के ऊपर आ जाएंगी और मुझे रोका टोकी करेंगी, और इसलिए वो सोचती है कि मैं अपने बालों को कभी भी नीचे नहीं डालूंगी और इस टावर में मैं शांति से रहूँगी। Stanza 7. Stop that sulking at once, Amanda. You are always so moody, Amanda. Anyone would think that I nagged at you, Amanda. अब उसकी मदर उससे कह रही हैं कि तुम अक्सर बहुत ज़्यादा सल, सल्किंग मतलब गुस्से में आ जाना या एकदम से नाराज़ हो जाना। तो उसकी मदर उससे कह रही हैं तुम इतना अपना गुस्सा करना, चिड़चिड़ाना बंद करो Amanda. You are always so moody, तुम हमेशा बहुत मूडी रहती हो, अपने मन से काम करती हो। और हर कोई ये सोचेगा, anybody, anyone would think that I nagged. Nag का मतलब होता है किसी पर्सन को कंपेल करना वो काम करने के लिए जो वो नहीं करना चाहता। तो वो कहती है कि हर किसी को ये लगेगा कि शायद मैं तुम्हें किसी काम को करने के लिए ज़बरदस्ती करती हूँ और तुम करना नहीं चाहती हो, तो इस तरह के काम मत करो Amanda. यहाँ एक ये मदर हैं जो अपनी बच्ची के लिए अच्छा सोचती हैं और वो उनको, उसको इसीलिए बार बार टोकती हैं ताकि वो एक अच्छी बच्ची बने, उसमें अच्छी क्वालिटीज़ डेवलप हों। तो एक अच्छी और लविंग मदर हैं, लेकिन Amanda एक छोटी बच्ची होने के कारण उनकी बात को समझ नहीं पाती है और इसीलिए अपने, अ, दिन में डे ड्रीम्स में वो खोई रहती है, जहाँ वो नई नई बातें सोचती रहती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये पोएम समझ आ गई होगी और नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर्स भी आपको मिल जाएंगे। I hope आपको ये पोएम पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।